हेलो स्टूडेंट्स, तो देखो हमारे चैप्टर Chemical Bonding के अंदर हम लोगों ने लास्ट क्लास तक हाइब्रिडाइजेशन कैलकुलेट करना सीख लिया था। हमने देखा था कि बहुत डिटेल हम लोगों ने पढ़ा कि हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, कैसे हम हाइब्रिडाइजेशन को कैलकुलेट करते हैं, है ना। और लास्ट क्लास में मैंने आपको एक ट्रिक भी सिखाई जिससे आप किसी मॉलिक्यूल के अंदर हाइब्रिडाइजेशन ही बता सकते हो। एक तीर तीन फायदे, लोन पेयर भी बता सकते हो और साथ ही साथ आप बॉन्ड पेयर्स भी बता सकते हो। तो फॉर्मूला ने आपको सिखाई दिया था लास्ट क्लास, प्रैक्टिस भी करवा दी थी, क्वेश्चंस भी आप करवा दिए थे। आओ आज आगे बढ़ते हैं <clears throat> और देखते हैं कि कैसे हम हाइब्रिडाइजेशन और VSEPR के कॉम्बिनेशन से किसी भी मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। ठीक, नॉट प्रेडिक्ट कर सकते हैं, बता सकते हैं। ठीक है, सो एप्लीकेशन ऑफ VSEPRT, ठीक, तो देखो VSEPRT से आप किसी भी मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री बता सकते हो और साथ ही साथ उस मॉलिक्यूल के अंदर जो बॉन्ड एंगल्स है उन बॉन्ड एंगल्स के ऊपर भी कमेंट कर सकते हो। देखो एक्चुअल बॉन्ड एंगल्स तो क्या होते हैं, एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन होते हैं, लेकिन हाँ आप VSEPRT की हेल्प से बता सकते हो कि किसी मॉलिक्यूल में बॉन्ड एंगल हाइब्रिडेशन के बॉन्ड एंगल के बराबर होगा, उससे कम होगा या फिर उससे ज्यादा होगा। जैसा आपने सीखा VSEPRT बोलती है कि यहाँ पर lone pair, lone pair, lone pair, bond pair और बॉन्ड पेयर, बॉन्ड पेयर में रिपल्शन होता है। तो जब रिपल्शंस होते हैं तो बॉन्ड एंगल्स भी क्या होते हैं, चेंज होते हैं। अभी हम आगे चल के अलग से बॉन्ड एंगल्स को कंपेयर करना सीखेंगे, लेकिन हाल फिलहाल अगर मैं आपसे बात करूं तो जितना ज्यादा रिपल्शन होगा बॉन्ड एंगल आपका क्या होता जाता है, उतना ही कम। तो बॉन्ड एंगल और रिपल्शन बिटवीन इलेक्ट्रॉन पेयर्स हमेशा एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। मॉलिक्यूल के अंदर जितना ज्यादा रिपल्शन होगा उसका बॉन्ड एंगल रिलेटिवली क्या होता जाएगा, उतना ही ज्यादा कम होता जाएगा, है ना। चलिए इन चीजों को ध्यान में रख के अब हम सीखते हैं स्ट्रक्चर्स बनाना। देखो <clears throat> अभी मैं आपको आगे वापस और एग्जांपल्स के थ्रू एक्सप्लेन करूंगा। अभी तो मैं एक एक एग्जांपल पिक कर रहा हूं और कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको सिखाता हुआ चलूंगा। ध्यान दें, एक मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री को बनाने का एक बहुत सिंपल सा तरीका, ये मेरी अपनी ट्रिक है, आप इस पर ध्यान दें। ट्रिक टू डिटरमाइन ज्योमेट्री, ठीक है, बहुत ही आसान सी ट्रिक है। आपको करना क्या है, सबसे पहला काम calculate the hybridization state, calculate the hybridization state of central atom. ठीक, आप क्या करोगे, एटम की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट निकालोगे जो आपका सेंट्रल एटम है उसकी। ठीक है, second, then make the same geometry as predicted by hybridization. फिर हाइब्रिडाइजेशन से आप इसकी ज्योमेट्री प्रेडिक्ट करते हो उसी ज्योमेट्री को आप यहाँ पर प्लॉट कर लोगे, ठीक। और फिर आप करोगे तीसरा काम, ये सबसे इंपॉर्टेंट काम है, place the lone pairs at, है ना, लोन पेयर्स या फिर multiple bonds at, at minimum repulsion position and then don't count the lone pairs in geometry. The left geometry will be the actual geometry. देखो बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है, आप इस ट्रिक को फॉलो करें, आपको कहीं नहीं मिलेगी, <clears throat> जहाँ मिलेगी वो मुझसे ही ली हुई है, ठीक है, क्योंकि मेरी अपनी बनाई हुई ट्रिक है। इसलिए आप इस पर ध्यान दें कि करना क्या है, आपको हाइब्रिडेशन निकालना है, मॉलिक्यूल को हाइब्रिडेशन की ज्योमेट्री के साथ ही अरेंज करना है, और फिर लोन पेयर को हम रखेंगे मिनिमम रिपल्शन पोजीशन। हाँ, वो पोजीशन जहाँ पर लोन पेयर को सबसे कम रिपल्शन फील होता है। अभी मैंने आपको बताया बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल जितना ज्यादा होगा लोन पेयर के बीच में डिस्टेंस उतनी ज्यादा होगी और रिपल्शन क्या होगा उतना ही कम। तो लोन पेयर को आप वहाँ रखोगे जहाँ पर रिपल्शन क्या होता है सबसे कम होता है, और उसके बाद उस लोन पेयर को शेप में काउंट नहीं करोगे, जो ज्योमेट्री बचेगी वही उस मॉलिक्यूल की एक्चुअल ज्योमेट्री होगी। तो आओ यूज करना सिखा, सिखाता हूँ मैं आपको इस ट्रिक को। चलिए अब हमें अलग-अलग केसेस देखने हैं। तो सबसे पहले लेकर चल रहा हूँ first case, number of hybridized orbital is equals to 2, that is sp hybridization। ठीक, तो देखो जब आपके पास दो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हैं तो उसमें दोनों के दोनों बॉन्ड पेयर्स ही होंगे, यहाँ पर एक लोन पेयर नहीं हो सकता है। तो आपके पास यहाँ एक ही केस बनेगा, that is दोनों के दोनों बॉन्ड पेयर हो और एक भी लोन पेयर ना हो। ठीक, तो देखो अब आप निकालो हाइब्रिडाइजेशन, तो हाइब्रिडाइजेशन है एसपी, एग्जाम्पल दे दूं मैं आपको BCl2, example दे दूं जैसे CO2, ये सब BH2, ये सब आपके sp hybridisation के एग्जाम्पल्स हैं। तो BCl2 में अगर आप देखोगे तो sp hybridisation में ये ज्योमेट्री आती है। तो मैंने आपसे क्या कहा था कि अगर मॉलिक्यूल के अंदर लोन पेयर नहीं है तो उसकी ज्योमेट्री वही होगी जो हाइब्रिडेशन से प्रेडिक्ट होती है। तो देखो sp hybridisation की ज्योमेट्री होती है लीनियर, इसलिए BCl2 की ज्योमेट्री भी लीनियर होगी और बॉन्ड एंगल कितना होगा 180 डिग्री होगा। ठीक, सेकंड, सेकंड क्या होगा, आपके पास नंबर ऑफ हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स कितने आ जाएं, थ्री। जब तीन हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल होते हैं तो देखो sp3 hybridisation होता है, होता है ना। अब देखो यहां पर दो केस बन सकते हैं, कितने केस बन सकते हैं, दो। पहला केस, फर्स्ट, आपके पास तीनों के तीनों बॉन्ड पेयर हो और एक भी लोन पेयर नहीं हो। तो देखो मॉलिक्यूल के अंदर लोन पेयर नहीं है ना, हाँ, तो इसकी ज्योमेट्री वही होगी जो हाइब्रिडाइजेशन से प्रेडिक्ट होती है। तो इसका एग्जांपल देख लो, जैसे BCl3, ठीक, या फिर SO3, इनके अंदर अगर आप देखें तो कोई भी लोन पेयर नहीं है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या होंगे, बॉन्ड पेयर्स होंगे। चाहो तो आप काउंट करके देख लो, SO3 में वैलेंस शेल में छह इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन के भी छह, twenty four, twenty four by eight is three, तो तीन बॉन्ड पेयर और जीरो लोन पेयर। तो sp3, sorry sp2 लिखना है ये, sp2 hybridisation होगा आपका, और sp2 hybridisation के अंदर मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री क्या आती है, ट्राइगोनल प्लेनर। तो ये BCl3 की ज्योमेट्री होगी, बॉन्ड एंगल कितना होगा, 120 डिग्री। सिमिलरली ये SO2 की ज्योमेट्री होगी, सॉरी SO3 की, क्योंकि यहां पर भी सल्फर के पास एक भी लोन पेयर नहीं है। लेकिन अगर आपके मॉलिक्यूल के पास लोन पेयर हो तो, तो देखें वो बनेगा अपना इसका सेकंड केस। ये फर्स्ट केस था, ये इसी का सेकंड केस। अब क्या हो, दो बॉन्ड पेयर्स हो और एक क्या हो, लोन पेयर हो। तो दो बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर में क्या होगा, एग्जाम्पल हो गया जैसे SO2। तो इस केस में आप क्या करोगे, <clears throat> ध्यान देना, यहां सल्फर के पास एक लोन पेयर है, तो पहले आप हाइब्रिडेशन निकालो। मैं पूरा ट्रिक यूज कर रहा हूं, वैसे तो आपको पता है इसका हाइब्रिडेशन sp2 है, लेकिन क्यों, हम तो प्रैक्टिस करते हैं ना। देखो six and twelve, eighteen, eighteen by eight करो, तो अगर आप एटीन बाई एट करोगे तो एट टू सा sixteen, remainder two by two is equals to one, दो बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर, तीन आ गया, यानी sp2 hybridisation होगा। तो sp2 hybridisation की ज्योमेट्री बनाओ, ये दो ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से बॉन्डेड होंगे और तीसरी पोजीशन पे क्या आ जाएगा आपका लोन पेयर। मैंने आपको क्या सिखाया, calculate the hybridisation of central atom, make the same geometry as predicted by hybridisation, place the lone pairs at minimum repulsion position. इस ज्योमेट्री में तीनों पोजीशन सेम है, आप कहीं पर भी लोन पेयर को रख सकते हो। लोन पेयर को रखने के बाद आप उसे शेप में काउंट ना करें। तो देखो ये एक वी शेप ज्योमेट्री बन रही है, तो इस ज्योमेट्री को हम वी शेप और बेंट और एंगुलर ज्योमेट्री के नाम से जानते हैं। तो ये हो गया आपके पास केस जब दो बॉन्ड पेयर होंगे और एक लोन पेयर होंगे। आपको ये नहीं रटना है कि ये SO2 की ज्योमेट्री होती है, ये किसी की भी ज्योमेट्री हो सकती है। बस आपको तो देखना है कि जब दो बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर होगा तो sp2 hybridisation होगा। sp2 hybridisation वाले स्ट्रक्चर बनाओ और लोन पेयर को मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पर रखने के बाद लोन पेयर को शेप में काउंट मत करो, आपको मॉलिक्यूल की एक्चुअल ज्योमेट्री मिल जाएगी।
कोई डाउट समझ में आ रहा है? अब यहाँ पर एक बॉन्ड पेयर और दो लोन पेयर नहीं हो सकते, क्योंकि एक बॉन्ड पेयर होगा और दो लोन पेयर होंगे सेंट्रल एटम के ऊपर, तो ऐसा केस यहाँ पर पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। तो उस केस की हम बात करते ही नहीं है। तो हम मूव करते हैं अगले केस पर, that is आपके पास चार हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हो। कितने हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हो? चार हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हो। तो case number three, number of hybridised orbitals is equals to four. तो जब चार हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल होंगे तो आपके पास कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा? sp3 hybridisation होगा होगा। तो अब sp3 hybridisation के अंदर अगर आप देखेंगे तो जो पहला केस बनेगा, केस वही होगा, चारों के चारों क्या हो, बॉन्ड पेयर हो और एक भी लोन पेयर ना हो। एग्जाम्पल जैसे आपके पास हो गया CH4। तो जब चारों के चारों ही बॉन्ड पेयर है, एक भी लोन पेयर नहीं है, तो हाइब्रिडाइजेशन ज्योमेट्री वही आएगी जो हाइब्रिडाइजेशन प्रेडिक्ट करता है, यानी CH4 की ज्योमेट्री कैसी होगी, टेट्राहेड्रल होगी, और जो बॉन्ड एंगल होगा वो 109 डिग्री 28 मिनट होगी। एक चीज, दूसरी चीज बताओ, बॉन्ड, ये ज्योमेट्री प्लेनर होगी या नॉन प्लेनर? हाँ वेरी गुड। ये ज्योमेट्री कैसी होगी? नॉन प्लेनर, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं। लेकिन ये जो सारी ज्योमेट्रीज थी, ये सबकी सब ज्योमेट्रीज कैसी रही होंगी? प्लेनर, क्योंकि सारे एटम्स एक ही प्लेन में होंगे। अगर मैं आपसे यहां से पूछूं कि एक प्लेन में कितने एटम्स होंगे, तो देखो इस वाले प्लेन के अंदर ये तीन हाइड्रोजन एटम एक साथ होंगे, कर सकते हैं। चलिए इसी का सेकंड केस, सेकंड केस क्या बनेगा? अब आपके पास तीन बॉन्ड पेयर्स हों और एक लोन पेयर हो। इसका एग्जाम्पल है आपके पास NH3, जहां पर नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर रहता है, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन स्टेट क्या रहती है आपकी, वही sp3, count करके देख लो, five and three, sorry seven three ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और इसके बाद में होता है पांच, कितना हो गया 26। तो आप करो twenty six by eight, eight three ज़ा twenty four, two by two one, तीन बॉन्ड पेयर और एक क्या बचेगा आपके पास, लोन पेयर। तो आपको करना कुछ नहीं है, नाइट्रोजन की भी वही टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होनी चाहिए थी। अब ये भी मैं आपको बता चुका हूं कि टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर के अंदर चारों पोजीशंस क्या होती हैं, सेम। तो आप लोन पेयर को जहां इच्छा हो वहां रख सकते हो। तो मैं लोन पेयर को यहां रख रहा हूं, थोड़ा दिखने में सिमेट्रिकल लगेगा। बाकी ये हाइड्रोजन होगा, ये हाइड्रोजन होगा, ये हाइड्रोजन होगा। अब ध्यान से देखें, लोन पेयर बॉन्ड पेयर के रिपल्शंस यहां पर प्रोनाउंस होकर काम करना शुरू करेंगे। ध्यान देना, पहले तो मैं ज्योमेट्री की बात करता हूं, तो मैं इस लोन पेयर को शेप में काउंट नहीं करूंगा। तो अगर मैं इस लोन पेयर को शेप में काउंट नहीं करूंगा तो ध्यान से देखें, क्या ये आपको एक पिरामिड टाइप का दिख रहा है? दिख रहा है ना? तो आप इस स्ट्रक्चर को पिरामिडल बोल सकते हो, या फिर कुछ लोग इसे ट्राइगोनल पिरामिडल भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसका बेस कैसा है? ट्राइगोनल है। तो ट्राइगोनल पिरामिडल बोल लो या फिर पिरामिडल बोल लो, एक ही बात है। दूसरा, ये देखो, ये लोन पेयर है। ये लोन पेयर अब क्या करेगा? इस NH bond के बॉन्ड पेयर को रिपेल करेगा, इस वाले को भी करेगा और इस वाले को भी करेगा। तो ये मॉलिक्यूल ऐसे था, ये नाइट्रोजन एटम है, ये लोन पेयर है, मान लो ये वाला छोटा हो गया लोन पेयर, ये मान लो ये ब्लू कलर से लोन पेयर। अब ये लोन पेयर इस बॉन्ड को भी रिपेल करेगा, इसको भी करेगा, इसको, तो ये मॉलिक्यूल ऐसे अंदर की तरफ कंप्रेस होगा, अंदर की तरफ कंप्रेस होगा तो ये बॉन्ड एंगल्स क्या होंगे? डिक्रीज, और ये बॉन्ड एंगल आ जाता है आपके पास 107 degree. The bond angle decreases due to lone pair bond pair repulsion. जैसे मैंने आपको सिखाया बॉन्ड एंगल रिपल्शन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, लोन पेयर बॉन्ड पेयर या फिर लोन पेयर लोन पेयर में रिपल्शन जितना ज्यादा होता जाएगा बॉन्ड एंगल आपका क्या होता जाएगा, उतना ही कम होता जाएगा। तो अगर आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछता है कि NH3 का बॉन्ड एंगल 107 डिग्री क्यों होता है, तो उसका रीजन क्या है कि नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो उसके बॉन्ड पेयर्स के ऊपर रिपल्शन लगाता है, जिसकी वजह से बॉन्ड एंगल क्या होता है, डिक्रीज, और वो 109 डिग्री 28 मिनट ना होकर कितना हो जाता है, 107 डिग्री। अगर आप यहाँ पे नाइट्रोजन के हाइब्रिडेशन की स्टेट की बात करते हो तो वो अब भी कैसा होगा, sp3 ही होगा। कर सकते हैं, समझ में आ रहा है? तो आपको फील आना शुरू हो चुका होगा कि कैसे हम हाइब्रिडाइजेशन और VSEPR को कंबाइन करके किसी भी मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री को ड्रॉ कर सकते हैं। हाइब्रिडाइजेशन निकालो, लोन पेयर को मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे रखो, फिर लोन पेयर को शेप में काउंट मत करो, वही ज्योमेट्री आपके मॉलिक्यूल की एक्चुअल ज्योमेट्री। और प्रैक्टिस करते हैं, एक बार आप ये सब कॉपी करें। चलो अभी देखो sp3 hybridisation में आपने दो केस देख लिए कि या तो चारों के चारों बॉन्ड पेयर हो या एक बॉन्ड पेयर हो और एक लोन पेयर हो। अब क्या इसमें ऐसा केस भी है कि दो बॉन्ड पेयर और दो लोन पेयर हो? तो बिल्कुल है। देखिए अपना अगला केस, थर्ड केस, इसी का पार्ट क्या हो, दो आपके पास हो बॉन्ड पेयर और दो क्या हो लोन पेयर। ठीक, तो दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर अगर आप बात करो तो उसका बेस्ट एग्जांपल है H2O। ठीक है, अब आपको क्या करना है, फिर से काम वही करना है। तो ज्योमेट्री तो आपको पता है, हाइब्रिडेशन है sp3, तो ज्योमेट्री क्या होनी चाहिए, टेट्राहेड्रल। तो O H H इधर एक और है ना इधर एक टेट्राहेड्रल वो होगा। तो मैं क्या कर रहा हूं, इन दोनों को यहां ले रहा हूं। तो आपको करना क्या है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री के अंदर लोन पेयर्स को ऑक्सीजन के पास रखना है।
इस तरह से होगा। तो ये आपके पास ज्योमेट्री बनेगी। अब आप ध्यान दें, लोन पेयर्स को शेप में काउंट ना करें तो ये फिर से बेंट वी और एंगुलर ज्योमेट्री बन गई, ठीक। अच्छा, NH3 वाले में हमने ऐड नहीं किया था, आपको दिख रहा होगा NH3 में ज्योमेट्री प्लेनर नहीं है, तीन H तो एक प्लेन में है लेकिन नाइट्रोजन प्लेन के ऊपर, तो मैं लिख देना वो ज्योमेट्री आपकी नॉन प्लेनर है, जबकि ये ज्योमेट्री कैसी होगी, प्लेनर। तो क्या पे तीनों हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन क्या होंगे, एक ही प्लेन में होंगे, ठीक है। शेप है बेंट भी और एंगुलर। अब बात करते हैं बॉन्ड एंगल की। तो देखें यहां पर क्या है, strong lone pair lone pair repulsion है। बताओ lone pair lone pair repulsion है, तो इस lone pair lone pair repulsion की वजह से H2O में जो HOH bond angle है ये हाँ डिक्रीज होगा, और डिक्रीज होके ये बॉन्ड एंगल कहां पहुंच जाता है, 104.5 डिग्री पर। तो एक्सपेक्टेड ये था कि इसके अंदर बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट आए, लेकिन strong lone pair lone pair repulsion की वजह से ये बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता है और डिक्रीज होकर कितना हो जाता है, 104.5 डिग्री के आसपास पहुंच जाता है। सिंपल सी एक्सप्लेनेशन है, कभी आपसे कोई पूछे कि भाई वाटर में बॉन्ड एंगल 104.5 डिग्री क्यों होता है, तो due to presence of these two lone pairs bond angle क्या होता है आपका, डिक्रीज होता है। बोलो कर सकते हैं, तो कुछ नहीं रटना है, कुछ भी नहीं रटना है। अभी हम और एग्जांपल्स करेंगे तो मैं आपको सिखा रहा हूँ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो बता रहा हूँ, जैसे बॉन्ड एंगल्स आपको थोड़े बहुत पता रखने चाहिए कि भाई वाटर में बॉन्ड एंगल 104.5 डिग्री होता है और वो क्यों होता है। चलिए, चार हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल के अंदर अगला और कोई केस अपने पास, अ, बन सकता है क्या? <clears throat> नहीं बनेगा। तो दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर हम इसको खत्म करते हैं। एक लोन एक बॉन्ड पेयर और तीन लोन पेयर बन सकता है HCl के अंदर। तो आपको ऐसे दिख रहा है H और Cl है, एक लाइन ही बननी है, उनके अंदर कोई ज्योमेट्री नहीं होगी, है ना। चलिए तो मूव करते हैं हम लोग आगे और बात करते हैं अपने sp2 हो गया, sp3 fourth case की। That is आपके पास फाइव हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हो। तो बताओ फाइव हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल होंगे तो हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, sp3d। अब ये आप जानते ही हैं sp3d hybridisation trigonal bipyramidal geometry, दो तरह के बॉन्ड बनेंगे, कौन कौन से? हाँ, इक्विटोरियल बॉन्ड और एक्सियल बॉन्ड। बताओ दोनों में से लंबा कौन होता है? हाँ, एक्सियल बॉन्ड लंबा होता है ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। इसका भी पहला केस, पहला केस क्या होगा, पांचों के पांचों बॉन्ड पेयर हो और एक भी लोन पेयर ना हो, सिर्फ और सिर्फ बॉन्ड पेयर। तो मैंने आपको सिखाया जब सिर्फ बॉन्ड पेयर्स हैं तो ज्योमेट्री वही होगी जो आप हाइब्रिडाइजेशन से प्रेडिक्ट करते हो। तो ये फॉस्फोरस, एक क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ठीक, ये वाला बॉन्ड एंगल कितना होगा? 120 डिग्री। ये वाला बॉन्ड एंगल कितना होगा? 90 डिग्री। ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो आपका एक्सियल पीसीएल बॉन्ड है वो इक्विटोरियल पीसीएल बॉन्ड से लेंथ में क्या होगा? ज्यादा। और बताओ यहां पर मिनिमम रिपल्शन पोजीशन कौन सी होती है? भूल गए? इक्विटोरियल पोजीशन, क्योंकि देखो यहां इनके बीच में बॉन्ड एंगल 120 है, एक्सियल और इक्विटोरियल के बीच में 90 डिग्री है। अब आप बोलोगे सर एक्सियल एक्सियल में तो 180 है। देखो इन दोनों में 180 है, लेकिन इन तीनों और इसके बीच में तो 90 डिग्री है ना। तो जो दो पोजीशन के बीच में बड़ा बॉन्ड एंगल है वो 120 डिग्री है, इसीलिए यहां पर इक्विटोरियल पोजीशंस कौन सी पोजीशंस होती हैं? मिनिमम रिपल्शन पोजीशन होती है। और जब लोन पेयर को या फिर मल्टीपल बॉन्ड को रखने की बारी आएगी, हाँ, तो हम कहां पर रखेंगे? मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पर ही रखेंगे। सही बात है ना? चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। देखो सेकंड केस, सेकंड केस क्या बनेगा इसके अंदर? चार बॉन्ड पेयर्स हों और एक लोन पेयर हो। ठीक है, क्या बन जाए? चार बॉन्ड पेयर बन जाए और एक लोन पेयर बन जाए। तो आप चाहो तो इस मॉलिक्यूल को जनरलाइज करके ऐसा लिख सकते हो ए बी फोर और उसके पास एक लोन पेयर हो। ठीक है, आपकी इच्छा है, वरना हम तो क्या लिखते हैं, डायरेक्ट एग्जांपल लिखते हैं एस एफ फोर। तो देखो एस एफ फोर में हाइब्रिडेशन आप निकालो, six, twenty eight plus six is thirty four, thirty four divided by eight करो तो एट फोर ज़ा thirty two, two by two is one, चार बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर आएगा। अब चार बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर टोटल पांच S P three D hybridization होना चाहिए, यानी इस मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री कैसी होनी चाहिए? ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होनी चाहिए। सही है। अब क्या होगा, एक लोन पेयर है तो लोन पेयर को आप रख दो मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे, तीनों में से किसी पर भी रख दो, आपकी इच्छा है। फिर बाकी बचे हुए चार फ्लोरीन इस तरह से अरेंज हो जाएंगे। तो यही इस मॉलिक्यूल की एक्चुअल ज्योमेट्री होगी। अभी ज्योमेट्री आपको देखने पे ऐसे पहचानने में नहीं आएगी, तो इस काम करो, इसको ऐसे 90 डिग्री से फ्लिप कर दो, रोटेट कर दो। तो ऐसे ही रोटेट करोगे देखो क्या बनेगा, सल्फर इधर, एक फ्लोरीन ऐसे, एक फ्लोरीन ऐसे, एक फ्लोरीन ऐसे और एक फ्लोरीन ऐसे, और ऊपर तो लोन पेयर होगा ही आपका। तो आप ध्यान से देखें, ये आपको बचपन में खेलते ना आप सीसो, आप इधर बैठो तो इधर से ऊंचा हो जाएगा, इधर बैठो तो इधर से ऊंचा हो जाएगा। हाँ, इसलिए इस ज्योमेट्री को हम कौन सी ज्योमेट्री बोलते हैं? सी सॉ ज्योमेट्री बोलते हैं। कौन सी बोलते हैं? सी सॉ ज्योमेट्री। समझ रहे हैं? तो ट्रिक क्या है, स्ट्रक्चर बनाओ, लोन पेयर को मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे रखो और फिर लोन पेयर को काउंट ना करें, तो जो स्ट्रक्चर बची वही उसकी एक्चुअल ज्योमेट्री होती है। सी सॉ ज्योमेट्री हम इसे बोलते हैं। एक चीज। <clears throat> दूसरी चीज बहुत ही ध्यान से देखें, होगा क्या, ये जो लोन पेयर है ये इस बॉन्ड पेयर को रिपेल करेगा, इधर इसको भी करेगा, इसको भी करेगा, इसको भी करेगा। तो ये बॉन्ड्स ऐसे नहीं रहते हैं, इसकी जो एक्चुअल ज्योमेट्री होगी वही क्या हो चुके होंगे, बॉन्ड आपके थोड़े बहुत कंप्रेस हो चुके होंगे, एफ अंदर की तरफ, एफ किसकी वजह से, इस lone pair lone pair repulsion की वजह से। तो ये जो बॉन्ड एंगल आप एक्चुअली देख रहे थे 120 डिग्री है, अब ये बॉन्ड एंगल 120 डिग्री नहीं होकर 103 डिग्री बन जाएगा। और ये जो 90 डिग्री का बॉन्ड एंगल था ये भी चेंज होकर 90 से रिलेटिवली क्या हो चुका होगा, कम हो चुका होगा। तो आप जरूर ध्यान रखें, due to lone pair bond pair repulsion, due to lone pair bond pair repulsion bond angle will change या will decrease. तो अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ एस एफ फोर में कितने 90 डिग्री के बॉन्ड एंगल्स होंगे, तो आप बोलोगे जीरो। ये बॉन्ड एंगल भी क्या हो चुका होगा, 90 से रिलेटिवली कम हो चुका होगा। समझ रहे हैं? इस तरह देखिए थर्ड केस, थर्ड केस क्या बनेगा, तीन बॉन्ड पेयर हो और दो आपके पास हो जाए लोन पेयर। अब तीन बॉन्ड पेयर और दो लोन पेयर, एग्जाम्पल देखें, ये हो गया आपके पास C L F three. Chlorine के वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तीन शेयर करने के बाद चार बचे, यानी दो लोन पेयर बच गए। फिर से हाइब्रिडेशन आएगा S P three D, geometry होनी चाहिए ये, ठीक है। लोन पेयर को रखो मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे, फ्लोरीन फ्लोरीन फ्लोरीन। अब देखो अगर मैं लोन पेयर को शेप में काउंट नहीं करूं तो आपको एक टी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस ज्योमेट्री को हम बोलते हैं टी शेप। कौन सी ज्योमेट्री बोलते हैं? T shape. क्या ये बॉन्ड एंगल 90 डिग्री बने रहेंगे? बिल्कुल नहीं। यहां पर भी क्या होगा, lone pair bond pair repulsion होगा और इस मॉलिक्यूल की जो एक्चुअल ज्योमेट्री होगी वो कुछ इस तरीके से होगी। ये बॉन्ड एंगल 87.5 डिग्री के आसपास कुछ आएगा। किसके आसपास आएगा? 87.5 डिग्री के आसपास। तो आप ध्यान रखें, हम मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री ऐसे बनाते हैं, लेकिन lone pair bond pair repulsion की वजह से भी इस मॉलिक्यूल के जो बॉन्ड एंगल्स हैं वो भी क्या होते हैं, साथ में चेंज। तो आप ये ना समझें कि लोन पेयर को शेप में काउंट नहीं कर रहे हैं तो बॉन्ड एंगल्स उतने ही बने रहेंगे। कुछ केसेस में बने रह सकते हैं, हर केस में बना रहना जरूरी नहीं है। वो केसेस भी हम देखते हैं अभी, वो आप अपने आप देख लोगे, सीख जाओगे कि कहाँ बनेगा कहाँ नहीं बनेगा। हाल फिलहाल यहाँ पर ये lone pair bond pair repulsion होगा, इसकी वजह से इसके बॉन्ड एंगल्स क्या होंगे, चेंज होंगे। चलिए जी मूव करते हैं अगले केस के ऊपर। अगला केस क्या है, फोर्थ केस। आपके पास क्या हो, दो ही बॉन्ड पेयर हो और तीन लोन पेयर हो। क्या ऐसा कोई पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। एक्स ई एफ टू, आठ में से दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिए, छह एज it is बच गए। तरीका सेम है, S P three D hybridization है, आप ज्योमेट्री बनाएं मॉलिक्यूल की, तो देखें ये lone pair minimum repulsion positions पे आ जाएँगे, तीनों लोन पेयर इक्विटोरियल पोजीशन पे आएँगे। अब बचा फ्लोरीन, एक फ्लोरीन यहाँ, एक फ्लोरीन यहाँ। अब आप देखो यहाँ बॉन्ड एंगल्स चेंज नहीं होंगे, क्यों? क्योंकि तीनों पोजीशन पे लोन पेयर आ चुके हैं, इक्वल रिपल्शन होगा और ये मॉलिक्यूल को कंप्रेस नहीं कर पाएँगे। तो इस मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री, लोन पेयर काउंट मत करो, देखो एक लाइन बन रही है, तो इस मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री कैसी होगी, लीनियर, और जो बॉन्ड एंगल होगा वो कितना होगा, एफ एक्स ई एफ के बीच में 180 डिग्री होगा। तो जैसे आपको बोल रहा था, हाइब्रिडाइजेशन सिर्फ स्ट्रक्चर को प्रेडिक्ट कर सकता है, वो उसके करेक्ट स्ट्रक्चर को नहीं बता सकता है। ये कतई जरूरी नहीं है कि हाइब्रिडाइजेशन जो स्ट्रक्चर प्रेडिक्ट की है वही उस मॉलिक्यूल की एक्चुअल ज्योमेट्री हो। इस मॉलिक्यूल की एक्चुअल ज्योमेट्री हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू प्रेडिक्ट की गई ज्योमेट्री से क्या हो सकती है, डिफरेंट हो सकती है। और यही आपका, आपके सामने उसके एग्जाम्पल्स हैं। इन सब के अंदर हाइब्रिडाइजेशन sp3d है, लेकिन सिर्फ उस मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री ट्राइगोनल बाइपिरामिडल है जिसमें 5 बॉन्ड पेयर हैं। जैसे जैसे लोन पेयर्स का नंबर आता जा रहा है, इस मॉलिक्यूल की एक्चुअल ज्योमेट्री क्या होती जा रही है, चेंज होती जा रही है, और साथ में बॉन्ड एंगल्स भी क्या हो रहे हैं, चेंज। कॉपी करें, फिर मूव करते हैं अगले हाइब्रिडाइजेशन पर, जहाँ पर हमारे पास 6 हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स होंगे। तो अब पढ़ते हैं अपने अगले हाइब्रिडाइजेशन की तरफ, which is sp3d2, जहाँ पर आपके पास हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स कितने होने चाहिए, 6। तो S P, S P two, S P three, S P three D, fifth case आ चुका है अपना sp3d2 hybridization, यानी आपके पास 6 हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हो। फिर से वही कहानी, पहला केस, पहला केस क्या होगा, 6 के 6 बॉन्ड पेयर हो और एक भी लोन पेयर ना हो। एग्जाम्पल आपके पास हो गया एस एफ सिक्स, ज्योमेट्री मैंने आपको बताई थी, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होगी, sulphur, fluorine, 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 एक फ्लोरीन ऊपर और एक फ्लोरीन ये आपका नीचे। तो जो बॉन्ड एंगल्स होते हैं वो सारे के सारे यहाँ पर कितने होते हैं, 90 डिग्री बॉन्ड एंगल्स होते हैं। ये बॉन्ड एंगल भी कितना होगा, 90 डिग्री, और एक ये बॉन्ड एंगल कितना होगा। तो देखो ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री के बारे में एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, आपको लग रहा है ऐसा है कि ये पोजीशंस अलग-अलग होंगी। देखो मैं इसकी एक फ्री डायग्राम बनाता हूँ, sulphur, fluorine, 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 ये फ्लोरीन और ये। अब आप इस मॉलिक्यूल को कैसे भी घुमा लो, उल्टा कर लो, नीचे कर लो, ये सारी पोजीशंस यहाँ पर क्या होती है, एक्चुअली क्या होता है, हम ये बॉन्ड्स बना के कनेक्ट कर देते हैं ज्योमेट्री दिखाने के लिए, तो आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर ये पोजीशंस अलग-अलग हैं, लेकिन एक्चुअली सारी पोजीशन सेम है, सारे के सारे ऐसे बॉन्ड लेंथ भी क्या है यहाँ पर सेम है। तो आप ध्यान रखना कि all positions are same, all positions are same in octahedral geometry. ठीक है, तो जैसे आपके पास ट्राइगोनल बाइपिरामिडल में थी एक्सियल पोजीशंस और इक्विटोरियल पोजीशंस अलग अलग थी, equatorial position minimum repulsion position थी, यहाँ पर ऐसी कोई भी पोजीशन नहीं होती है। ठीक है, चलिए, तो ये तो ये बात S F six six bond pair और जीरो लोन पेयर की। इसी केस के अंदर अगर आपके पास आ जाए पाँच बॉन्ड पेयर्स और एक लोन पेयर, तो देखें इसका एग्जाम्पल, जैसे आपका इसका एग्जाम्पल ले लो, बी आर एफ फाइव ले लो एक टाइम के लिए। ठीक है, तो बी आर एफ फाइव में क्या होगा, देखो ब्रोमीन के वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, पाँच शेयर कर लिए, एक इसके पास लोन पेयर बचेगा, या फिर अपना फॉर्मूला लगा लो सेवन और सेवन दोनों हेलोजन है, तो seven six forty two, forty two divided by eight is five आएगा क्वेश्चन, दो आएगा रिमाइंडर, फाइव प्लस वन, पाँच बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर। तरीका वो ये, सेंट्रल एटम आपका ब्रोमीन है, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बनाओ और लोन पेयर को रख दो मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे। तो आप लोन पेयर को कहीं पर भी रख सकते हो, तो मैं यहाँ रख रहा हूँ। यहाँ रखने के बाद अगर आप देखें <clears throat> तो ये ज्योमेट्री कैसी दिखाई देगी, तो देखो नीचे एक स्क्वायर बेस बन गया है और इसको अगर हम इस फ्लोरीन से कनेक्ट करें तो आपको एक पिरामिड बनता हुआ दिखाई दे रहा है, इसलिए इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं स्क्वायर पिरामिडल। तो अपनी टेक्निक हाइब्रिडेशन से जो स्ट्रक्चर बनती है वो स्ट्रक्चर बनाओ, लोन पेयर को मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे रखो। तो यहाँ सारी पोजीशन सेम है, आप लोन पेयर को कहीं पर भी रख सकते हो, हर बार यही ज्योमेट्री बनेगी, बस एंगल मान लो आपने लोन पेयर को यहाँ रखा तो ठीक है यहाँ रख दो, फिर आपके पास क्या होगा फ्लोरीन फ्लोरीन फ्लोरीन, तो देखो ये चारों फ्लोरीन एक स्क्वायर बनाएँगे और इस तरह से पिरामिड फॉर्म होगा, समझ रहे हो ना। तो घुमाने का एंगल का तरीका है, बाकी पोजीशंस आपकी क्या होती है सबकी सब सेम होती है। तो ये स्क्वायर पिरामिडल स्ट्रक्चर होगी। अब मैं आपसे पूछूँ कि बताओ इस बी आर एफ फाइव में कितने 90 डिग्री बॉन्ड एंगल होंगे, तो आप बोलोगे देखो ये रहा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, नहीं एक भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि लोन पेयर है, lone pair bond pair repulsion की वजह से, due to lone pair bond pair repulsion bond angles will change and will be less than 90 degree. 90 से स्लाइटली कम हो जाएगा। स्ट्रक्चर मॉलिक्यूल कुछ ऐसी हो जाएगी, B R F F F F और एक ये फ्लोरीन ऊपर, इस तरह से थोड़ा सा डिस्टॉर्ट हो जाएगा आपका मॉलिक्यूल, ऐसे की जगह मॉलिक्यूल थोड़ा सा ऐसे ऊपर की तरफ उठ जाएगा और ये जो आपके बॉन्ड एंगल्स होंगे ये 89 डिग्री के आसपास आता है। कितना आता है? 89 डिग्री। डेटा याद नहीं रखना आपको, सबको ध्यान रखना है कि बी आर एफ फाइव में अगर मैं आपसे 90 डिग्री बॉन्ड एंगल्स पूछूँ तो आप आंसर दोगे जीरो, उसमें एक भी 90 डिग्री बॉन्ड एंगल नहीं होगा। इसी तरह देखो इसी कैटेगरी का एक और कंपाउंड होता है which is X E O F four.
हाँ एक्ससीएफ फोर में आप काउंट करो तो देखो सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty eight plus six कितना हो गया थर्टी फोर, और thirty four plus eight forty two, five bond pair plus एक लोन पेयर होगा। तो इसमें भी अरेंजमेंट यही आएगा, ये जिनॉन होगा, फ्लोरीन, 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 यहां पर डबल बॉन्ड ओ आएगा और साथ में यहां नीचे क्या आ जाएगा, लोन पेयर। अब आप यहां पर ध्यान दें, इधर से क्या हो रहा होगा, ये लोन पेयर इस बॉन्ड पेयर को रिपेल कर रहा होगा, चारों बॉन्ड्स को, और ऊपर क्या है आपके पास एक डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड भी क्या कर रहा होगा, इन बॉन्ड पेयर्स को इस तरह से रिपेल कर रहा होगा, ठीक। तो होगा क्या, नीचे से lone pair bond pair repulsion है, ऊपर से bond pair bond pair repulsion है। इस तरह से यहां जो बॉन्ड एंगल डिक्रीज होना चाहिए था उसको ये मल्टीपल बॉन्ड का रिपल्शन क्या करता है, बैलेंस करता है, और बॉन्ड एंगल 90 डिग्री से कम होने की जगह यहां पर बॉन्ड एंगल 90 डिग्री से स्लाइटली बड़ा हो जाता है, which is 91 degree. So this bond angle is due to the balancing of lone pair bond pair repulsion by the repulsion of double bond. तो ऐसे ही आपके लिए एक छोटी सी एक्स्ट्रा चीज है, थोड़ा सा आप इसका ध्यान रखें कि भाई आपसे पूछे कि 90 डिग्री बॉन्ड एंगल कितना है तो बोल दो कि नहीं है, 90 डिग्री नहीं है। लेकिन इस केस से कंपेयर करूं तो यहां बॉन्ड एंगल 90 डिग्री से कम हो गया था क्योंकि ये लोन पेयर रिपेल कर रहा था। लोन पेयर यहां पर भी है लेकिन यहां पर साथ में क्या है, एक मल्टीपल बॉन्ड प्रेजेंट है जो उसके रिपल्शन को ओवरकम करता है और बॉन्ड एंगल को 90 डिग्री से थोड़ा सा क्या कर देता है, बढ़ा देता है। तरीका सेम है, ज्योमेट्री बनाओ, लोन पेयर को रखो, लोन पेयर को शेप में काउंट मत करो, जो ज्योमेट्री बची वही आपकी एक्चुअल ज्योमेट्री है। लेकिन जहां आपका लोन पेयर है वहां पर आपके बॉन्ड एंगल्स चेंज हो सकते हैं और उनके ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। सही है, कर सकते हैं। अब इसमें तीसरा केस पॉसिबल नहीं है क्योंकि जैसे इसमें दो से ज्यादा लोन पेयर आ जाएंगे, ध्यान देना, ए बी बी बी, ये एक लोन पेयर, ये एक लोन पेयर और ये एक लोन पेयर, तीन लोन पेयर जब एक दूसरे से 90 डिग्री एंगल पर होंगे तो बहुत ज्यादा रिपल्शन होता है और इतने हाई रिपल्शन की वजह से ये ज्योमेट्री कभी भी स्टेबल नहीं रह सकती, अरेंजमेंट कभी भी स्टेबल नहीं रह सकता। तो इसमें ये तीन ही केस पॉसिबल हैं, छह के छह बॉन्ड पेयर हो, पांच बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर हो, और एक केस बनेगा, तीसरा केस हमने कवर नहीं किया अभी, कि आपके पास चार बॉन्ड पेयर हो और दो लोन पेयर हो। तो उसी के ऊपर मूव करते हैं। उसके बाद इसमें तीन लोन पेयर वाला केस कभी भी फॉर्म नहीं हो सकता है। तो देखिए अपना थर्ड केस, थर्ड केस क्या है, चार तो हो आपके पास बॉन्ड पेयर और दो क्या हो लोन पेयर्स। तो चार बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर का केस अगर मैं देखूं तो मेरे पास एग्जांपल है X E F four. Count करें, सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty eight plus eight thirty six, thirty six divide by eight, eight four ज़ा थर्टी टू और फोर बाई टू कितना हो गया टू, ठीक है। तो चार बॉन्ड पेयर और दो लोन पेयर आ गए। ज्योमेट्री बनाओ X E F F F और एफ, एक लोन पेयर ऊपर और एक लोन पेयर नीचे। तरीका सेम है। अब मैं लोन पेयर को स्ट्रक्चर में काउंट नहीं करूंगा। तो देखो ये जो ज्योमेट्री बनेगी इसे हम बोलते हैं स्क्वायर प्लेनर। क्या बोलते हैं? स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री बोलते हैं। नाम से पता लग रहा है ये प्लेनर है, ये नॉन प्लेनर थी, ये नॉन प्लेनर थी, ये नॉन प्लेनर थी, लेकिन ये देखो पांचों के पांचों एटम एक ही प्लेन में होंगे। तो इस ज्योमेट्री को हम कौन सी ज्योमेट्री बोलते हैं? प्लेनर। बात नंबर एक। बात नंबर दो, एंगल्स। जितना lone pair bond pair repulsion इधर से सेम, उतना ही lone pair bond pair repulsion इधर से, दोनों एक दूसरे को बैलेंस करेंगे और यहाँ पे बॉन्ड एंगल्स आपके 90 डिग्री बरकरार रहेंगे, चेंज नहीं होंगे, क्योंकि दोनों साइड से सेम रिपल्शन आ रहा है और एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, बैलेंस कर रहे हैं। तो ये था आपका कौन सा hybridisation, sp3d2 hybridisation, जिनके अंदर तीन केस पॉसिबल है। फोर्थ केस पॉसिबल नहीं है क्योंकि जहां तीन लोन पेयर हो गए 90 डिग्री के स्ट्रॉन्ग रिपल्शंस होंगे और आपके मॉलिक्यूल का अरेंजमेंट स्टेबल नहीं हो सकता है। चलिए लास्ट एंड फाइनल अपना sixth, which is sp3d3 hybridization, जिसके अंदर क्या होंगे, सात हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स होंगे। तो सात हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल में दो ही केस पॉसिबल है। पहला केस आपके पास क्या हो, सातों के सातों बॉन्ड पेयर हो और एक भी लोन पेयर ना हो। एग्जाम्पल हो गया I F seven, ये हम सीख ही चुके हैं कि sp3d3 hybridisation के अंदर जो ज्योमेट्री होती है वो होती है पेंटागोनल बायपिरामिडल। आई इधर एक फ्लोरीन एटम होगा, ये दूसरा फ्लोरीन, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, इस तरह से एक पेंटागन बनेगा, एक फ्लोरीन ऊपर और एक फ्लोरीन नीचे, सही है। लेकिन इसी का अगला एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस है जो आपको अलग तरीके से याद रखना होगा और उसको मैं इतनी सी जगह में कवर नहीं कर सकता हूं, इसलिए आप ये सब कॉपी करें। फिर हम मूव करते हैं अपने आखिरी केस ऑफ VSEPR पर और फिर मैं आपको सिखाता हूँ। बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेते हैं हम, बहुत सारे लेने, पाँच सौ छः सौ एग्जाम्पल ले रहे हैं, पाँच सात एग्जाम्पल लेते हैं और देखते हैं कि जो हमने सीखा क्या हम उसको अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं।
चलिए तो देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पेशल केस, ये इतना स्पेशल है कि आपसे पूछा जाएगा तो डायरेक्ट ही पूछा जाएगा, इसलिए यहाँ आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये, अ, एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व्ड केस है, ठीक है। इसी के अंदर जब आपके पास केस बनेगा second case, that is six bond pair plus one lone pair. तो देखें six bond pair one lone pair में क्या होगा, अगर आप नॉर्मल तरीके से बात करो, मैं इसका आपके एग्जांपल दूं, तो एक एग्जांपल है इसका एक्स सी एफ सिक्स, एक एग्जांपल आपके पास हो गया इसका आई सी एल सिक्स माइनस, ठीक है। तो इन केसेस में क्या होता है, अगर हम नॉर्मल तरीके से बात करें तो देखो पेंटागोनल बायपिरामिडल ज्योमेट्री है। अब यहाँ सारी पोजीशन सेम नहीं होती है क्योंकि इंटरनल बॉन्ड एंगल 72 डिग्री है, तो लोन पेयर को आप एक्सियल पोजीशन पर ही रखोगे। तो इस तरह से अगर हम रखें तो इसकी ज्योमेट्री को आप पेंटागोनल पिरामिडल बोल सकते हो, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं होता है। इसकी ज्योमेट्री इस तरीके से नहीं आती है। यहाँ पर क्या होता है, ज्योमेट्री थोड़ी सी चेंज होती है। चेंज कैसे होती है, इसकी ज्योमेट्री एक्चुअली ऐसे देखी जाती है कि एक्सी है, एक एफ ऊपर प्लेन के ऊपर है, ये एक प्लेन के नीचे है, एफ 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 और एफ, और इस तरह से लोन पेयर अपने आप को अरेंज करता है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो इसकी ज्योमेट्री आपको एक्चुअली ऑक्टाहेड्रल टाइप बनती हुई दिखाई देगी, लेकिन ये एक परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री भी नहीं होती है। तो इसकी ज्योमेट्री को हम लोग जानते हैं by the name capped octahedron, और आप इसे डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री भी बोलते हो। वैसे कैप्ड इसके लिए ज़्यादा बेटर टर्म है, लेकिन दोनों ही नाम यूज़ किए जाते हैं। और आप ध्यान से देखें एक्चुअली क्या होता है, इसकी ज्योमेट्री में थोड़े से चेंजेस आते हैं। तो बहुत ही ध्यान से देखें आप, थोड़ा सा हमें थ्री डी में देखना पड़ेगा इसको। ये एक्सी है, यहाँ पर आपका ये एक फ्लोरीन एटम होगा और ये फ्लोरीन एटम के साथ इस तरह से एक ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बनती हुई आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी फ्लोरीन है, यहाँ पर भी फ्लोरीन, यहाँ पर भी फ्लोरीन, यहाँ पर भी फ्लोरीन है। कितने फ्लोरीन हो गए, पांच हो गए ना। सिक्स्थ फ्लोरीन भी इसके जस्ट नीचे ही आएगा। जब आप इसको कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर फिर से आपको एक ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बनती हुई दिखाई देगी।
ठीक है, तो इस तरह से ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री फॉर्म होती है। और जो आपका लोन पेयर है वो लोन पेयर इस फेस के अलोंग या फिर वो इस वाले फेस के अलोंग, इन दोनों फेसेस के बीच में क्या होता है, ये घूमता रहता है। हाँ, कभी ये लोन पेयर इस वाले फेस पर आ जाएगा, कभी ये फ्लिप करके इस वाले फेस पर चला जाएगा। तो इस लोन पेयर को हम बोलते हैं स्टीरियोकेमिकली एक्टिव लोन पेयर। ये स्टीरियोकेमिस्ट्री टर्म आप ऑर्गेनिक में यूज करते हो। जब एक अटैच्ड ग्रुप अपनी पोजीशन को लगातार चेंज करता रहता है तो उसे हम स्टीरियो एक्टिव ग्रुप बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो लोन पेयर है ये कभी इस वाले फेस पर आएगा, कभी इस पीछे वाले फेस पर जाएगा और इस तरह से फ्लक्चुएट होता रहेगा। एक्चुअली इस स्ट्रक्चर को तीन स्ट्रक्चर्स का एक हाइब्रिड माना जाता है। एक स्ट्रक्चर तो ये रही, दूसरी स्ट्रक्चर ऐसी बनाई जाती है, आप देख लें, याद बात तो आपको सिर्फ इतना सा ही रखना है, वो भी स्पेशल केस है सिर्फ इसलिए। दूसरा केस बनता है ये कि ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन और लोन पेयर आ गया आपका इस वाले फेस पर, ये इसमें कन्वर्ट हो सकता है या फिर ये इस वाले स्ट्रक्चर में भी कन्वर्ट हो सकता है। ये फ्लोरीन, इधर ये फ्लोरीन और ये लोन पेयर यहां पर आ सकता है। तो इस तरह से इन तीन जगह पर आपका लोन पेयर घूम सकता है। तो इसको हम बोलते हैं डीलोकलाइजेशन। लोन पेयर इधर उधर घूम रहा है, स्टीरियोकेमिकली एक्टिव है। तो जब भी कभी किसी मॉलिक्यूल के पास ऐसा स्टीरियोकेमिकली एक्टिव लोन पेयर आता है तो उसके नाम के आगे हम कैप्ड प्रीफिक्स लगाते हैं। इसीलिए इस ज्योमेट्री को हम कैप्ड ऑक्टाहेड्रन या फिर डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर बोलते हैं। तो स्टीरियोकेमिकली एक्टिव लोन पेयर और इसकी प्रेजेंस की वजह से ही इसकी ज्योमेट्री परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल नहीं होकर कैसी होती है, कैप्ड ऑक्टाहेड्रल होती है। तो ये दो एग्जाम्पल आपको एज इट इज याद रखने पड़ेंगे। इसी के अंदर अगर आप दूसरे केसेस देखो, जैसे T C L six two minus, इसके अंदर भी सिक्स बॉन्ड पेयर्स प्लस एक लोन पेयर है, लेकिन इसकी ज्योमेट्री परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल होती है। इसके अंदर इस तरह का स्टीरियोकेमिकल एक्टिव लोन पेयर नहीं होता है। इसमें नो स्टीरियोकेमिकल एक्टिव या stereochemically active lone pair is present. तो ये सब एक्सपेरिमेंटल है, अपन मॉलिक्यूल की शक्ल देखकर हम ये नहीं बता सकते हैं कि उसके अंदर स्टीरियोकेमिकल एक्टिव होगा या नहीं होगा। तो इतनी चीज़ याद रखने की, ऑब्वियसली रटने की है, तो आपको ध्यान रखनी होगी। लेकिन इसके अलावा बाकी जितने भी केसेस थे उन सब की ज्योमेट्री आप मेरी ट्रिक से फॉर्म कर सकते हैं। तो आप इसे कॉपी करें, ये तो इन्फॉर्मेटिव था आपके लिए, इन्फॉर्मेशन है, याद रखनी होगी। अब मैं आपको यूज़ करना सिखाता हूँ अपनी ट्रिक को। सारे केसेस हमने कवर कर लिए हैं, बॉन्ड एंगल्स वगैरह सब मैंने आपको बता ही दिए हैं, प्लेनर नॉन प्लेनर ज्योमेट्रीज भी बता दिए हैं। तो आओ प्रैक्टिस करते हैं अपने ट्रिक की और देखते हैं कि कैसे हम अलग-अलग मॉलिक्यूल्स की ज्योमेट्री को यहाँ पर प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अब चलिए बढ़ते हैं आगे और एक क्वेश्चन करते हैं। लेकिन छोटा सा question, predict the geometry of following. चलिए मैं शुरू कर रहा हूं आपके सामने एग्जांपल लिखना। आप अपनी ट्रिक को यूज करें और कोशिश करें इनके, इनकी ज्योमेट्रीज को प्रेडिक्ट करने की, बताने की कि इनकी एक्चुअल ज्योमेट्रीज क्या होंगी। बहुत आसान है, अगर आपने ट्रिक ढंग से सीख ली है तो आप इनमें से हर एक मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री को आसानी से बता सकते हो कि उसकी एक्चुअल ज्योमेट्री क्या होगी। हाँ, बस लिखते जाओ धड़ाधड़, सोचना ही नहीं है। चलिए हाइब्रिडेशन निकालें, ज्योमेट्री प्रेडिक्ट करें, फिर हम इनको डिस्कस करते हैं। हो गया? तो आओ एक एक करके सबको डिस्कस करते हैं। शुरुआत करते हैं I F five से। रूल लगाएं, सारे के सारे हाइड्रोजन है तो सेवन सिक्स ज़ा forty two, forty two divided by eight, eight five ज़ा फोर्टी, टू बाई टू यानी पांच बॉन्ड पेयर्स और एक लोन पेयर इसमें होगा। बताओ हाइब्रिडेशन क्या आ जाएगा? S P three D two, छह हो गए ना, तो S P three D two में स्ट्रक्चर क्या होनी चाहिए थी? ऑक्टाहेड्रल। लेकिन अब एक्चुअल स्ट्रक्चर क्या बनेगी? लोन पेयर को तो हम शेप में काउंट करेंगे ही नहीं, तो स्क्वायर पिरामिडल, तो इसकी ज्योमेट्री होगी स्क्वायर पिरामिडल। बताओ 90 डिग्री बॉन्ड एंगल, हाँ वेरी गुड, जीरो होंगे, है ना, lone pair bond pair repulsion की वजह से। चलिए अगला मॉलिक्यूल, अगला मॉलिक्यूल कौन है अपना? X E O F four. Count करें कितना होगा, देखो ये तो मैंने शायद बताया भी था आपको अभी थोड़ी देर पहले। सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty eight plus six thirty four, thirty four plus eight is forty two. Again same आ गया, पांच बॉन्ड पेयर प्लस एक लोन पेयर, सेम यही स्ट्रक्चर होगी, बस आयोडीन की जगह जिनॉन आ जाएगा, fluorine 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 double bond O, नीचे लोन पेयर। अभी बताया था, बताओ बॉन्ड एंगल कितना आएगा? 91 डिग्री आएगा ना, यहाँ कितना आएगा? हाँ 90 थोड़ा छोटा, 89 88 के आसपास। चलिए अगला, अगला देखें, अगला कौन है? X E O two F two.
हाँ जी, बनाए, काउंट करें, सेवन टू ज़ा fourteen, fourteen plus twelve twenty six, twenty six plus eight thirty four, thirty four divided by eight, तो एट फोर ज़ा thirty two, two by two is one, तो ये बन गया चार बॉन्ड पेयर प्लस एक लोन पेयर। हाइब्रिडेशन क्या आ गया, sp3d। बताओ sp3d hybridisation में स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे? ये जिनॉन को रखो बीच में, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल स्ट्रक्चर होनी चाहिए। अब एक तो है लोन पेयर, तो लोन पेयर आएगा मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पर। दो ऑक्सीजन है डबल बॉन्ड से, तो डबल बॉन्ड भी आएंगे मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पर। ये एक फ्लोरीन और ये एक फ्लोरीन होगा। बताओ ज्योमेट्री कैसे कहलाएगी? हाँ वेरी गुड, सी सॉ ज्योमेट्री हो गई और बॉन्ड एंगल्स 90 डिग्री नहीं रहेंगे, चेंज होंगे ना, lone pair bond pair repulsion होगा और उसकी वजह से बॉन्ड एंगल आपका चेंज होगा। आगे बढ़े, अगला मॉलिक्यूल XeO3 निकालें, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन प्लस एट twenty six, तो twenty six divide by eight, eight three ज़ा twenty four, two by two is one, तीन बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर। बताओ हाइब्रिडेशन क्या आ गया, sp3, तो sp3 में तीन बॉन्ड पेयर और सारी पोजीशन आइडेंटिकल है, लोन पेयर को कहीं पर भी रख दो। अब लोन पेयर को शेप में काउंट नहीं करेंगे तो देखो स्ट्रक्चर कैसी बन गई, ट्राइगोनल पिरामिडल, या फिर आप चाहो तो सिंपल पिरामिडल भी इस स्ट्रक्चर को बोल सकते हो। सही है। अगला molecule ICl4 minus, ICl4 minus count करें, हेलोजन है ना, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और one thirty six, thirty six divided by eight, तो एट फोर ज़ा thirty two, four by two is two, तो यहाँ पे क्या बना, चार बॉन्ड पेयर प्लस दो लोन पेयर, सिक्स। हाइब्रिडेशन क्या आना चाहिए, sp3d2, तो sp3d2 की ज्योमेट्री हो गई ऑक्टाहेड्रल, ये आयोडीन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ऊपर एक लोन पेयर, नीचे एक लोन पेयर। ज्योमेट्री क्या बन गई आपकी, स्क्वायर प्लेनर, और बॉन्ड एंगल्स भी कितने बने रहेंगे, 90 डिग्री ही बने रहेंगे। चलिए जी, ICl4 minus के बाद ClO4 minus count करें, seven and one eight, twenty four plus eight thirty two, thirty two by four is perfect for sp3 hybridization. एक भी बॉन्ड पेयर नहीं होगा, सॉरी एक भी लोन पेयर नहीं होगा, सिर्फ आपके पास बॉन्ड पेयर्स होंगे, तो वही ज्योमेट्री आएगी जो हाइब्रिडेशन से आती है, that is tetrahedral geometry. बोलो मजा आ रहा है ना? मजा तो आना ही है क्योंकि अपने को सॉल्व होना शुरू हो चुके हैं, है ना। ऐसे देखो C L O three minus, C L O three minus में गिनो सेवन प्लस वन एट, एट और eighteen twenty six, twenty six divide by eight is eight three ज़ा twenty four, three bond pair plus one lone pair. तो हाइब्रिडेशन तो वही है sp3, लेकिन अब क्या है कि एक जगह क्या आ जाएगा आपका, तो एक लोन पेयर आ जाएगा। और अब आपके स्ट्रक्चर क्या बनेगी, डबल बॉन्ड ओ, डबल बॉन्ड ओ और सिंगल बॉन्ड ओ माइनस। यहाँ पर बनेगा एक लोन पेयर, ज्योमेट्री क्या बन गई, ट्राइगोनल पिरामिडल, सही ना। ऐसे आप आ जाओ, C L O two minus भी दिया हुआ है, अब C L O two minus फिर गिन लो, seven plus one eight, twelve and eight twenty, twenty by eight, eight two सा सिक्सटीन, तो टू प्लस टू यहाँ पर आ जाएगा दो बॉन्ड पेयर प्लस दो लोन पेयर, तो ये दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर, ज्योमेट्री कैसे आ जाएगी, बेंट या फिर एंगुलर आएगा। ऐसे आप देखें आगे चलें, S N C L six minus, S N C L six minus में क्या होगा, S N C L six minus के अंदर आप काउंट करें तो देखो एस एन आ गया किसमें, कार्बन फैमिली के अंदर, है ना, कहे सीता जी सुनो प्रभु। तो वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन, चार और एक पांच, I think S N C L six two minus आना चाहिए। हम्म, इसको आप S N C L six two minus कर लें, मिस गलती से लिख दिया मैंने आपको, ठीक है। इसमें क्या होगा देखो, चार और दो छः और सेवन सिक्स जा forty two, forty two and six is forty eight, forty eight by eight is six, तो यहाँ पे आपके पास छह बॉन्ड पेयर आएंगे, जीरो लोन पेयर आएगा, तो सोचना ही नहीं है, S P three D two hybridization और ज्योमेट्री कैसी हो जाएगी, ऑक्टाहेड्रल। ऐसे आप आगे चलें, I three minus, यहाँ आपको थोड़ा लगा होगा, देखो I three minus में तीन में से एक आई को आप सेंट्रल एटम मान लेना, ठीक है। तो सेवन थ्री ज़ा twenty one and twenty two, twenty two divided by eight, eight two ज़ा सिक्सटीन, छः इलेक्ट्रॉन बचे यानी तीन लोन पेयर, तो ये बनेगा दो बॉन्ड पेयर प्लस तीन लोन पेयर। तो पहला तो हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगा S P three D, S P three D में आपकी ज्योमेट्री होनी चाहिए थी ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, तो तीन लोन पेयर तो आ जाएंगे मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे, एक आई ऊपर एक आई नीचे। ज्योमेट्री कैसी हो गई, लीनियर हो गया। टी सी एल फोर, इस तरह आप देखो टी सी एल फोर पे चलते हैं तो T C L four belong करता है ऑक्सीजन फैमिली को, वैलेंस शेल में छह इलेक्ट्रॉन, तो सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty eight plus six is thirty four, thirty four divide by eight, eight four ज़ा थर्टी टू, चार बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर। बताओ ज्योमेट्री कैसी, S P three D, S P three D में एक तो आ गया लोन पेयर और बाकी के क्या आ गए आपके पास, बॉन्ड पेयर्स। तो ज्योमेट्री कैसी हो गई, वही सी सौ हो गई ना। इस तरह आप चलें I F four plus, I F four plus में क्या होगा, देखो सेवन फाइव थर्टी फाइव, पांच हेलोजन हो गए और एक कम हुआ तो thirty four, thirty four by eight, eight four ज़ा thirty two, four bond pair plus एक lone pair, same geometry. N H two minus, N H two minus count करें, नाइट्रोजन के वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन वन नहीं सेवन, तो सेवन टू ज़ा fourteen, fourteen plus five nineteen and one twenty, twenty by eight, तो एट टू ज़ा सिक्सटीन, दो बॉन्ड पेयर प्लस दो लोन पेयर, हाइब्रिडाइजेशन आ गया एस पी थ्री, तो ज्योमेट्री होनी चाहिए थी टेट्राहेड्रल, दो तो हो जाएँगे लोन पेयर और ये दो बॉन्ड पेयर, ज्योमेट्री कैसे हो जाएगी, बेंट या फिर angular. N H four plus, N H four plus में आप काउंट कर लो, सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty eight plus five thirty three minus one thirty two, perfect four, S P three hybridization, zero lone pair. बताओ ज्योमेट्री कैसी बनेगी, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बनेगी। तो ये एक अपनी बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही शानदार सी ट्रिक है जिससे आप किसी भी गिवन मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री को प्लॉट कर सकते हो। तो करना कुछ नहीं है, हाइब्रिडाइजेशन निकालना है, हाइब्रिडाइजेशन वाली ज्योमेट्री लिखनी है, लोन पेयर को मिनिमम रिपल्शन पोजीशन पे रखना है। कितनी बार रिवाइज कर लूँ, ट्रिक वही सेम रहने वाली है और आई होप कि अब आप इसके अंदर परफेक्ट हो चुके होंगे। बाकी परफेक्शन आएगा जब आप अपनी डीपीपीज के अंदर बेस्ड क्वेश्चंस को करेंगे और उनको सॉल्व करेंगे। समझ गए इस बात को? चलिए, तो सिंगल सेंट्रल एटम में मैंने आप लोगों को हाइब्रिडेशन निकालना सिखा दिया और ज्योमेट्री बनाना सिखा दिया। अब कुछ और टूल्स भी हैं जो आपको हाइब्रिडेशन में आने चाहिए, जो आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी कई बार काम में आते हैं और जो जेई के अंदर पूछे भी जाते हैं कई बार। ठीक, तो कई बार आपको एक मॉलिक्यूल की हाइब्रिडेशन स्टेट उसकी ज्योमेट्री से, उसकी स्ट्रक्चर से प्रेडिक्ट करनी होती है। तो आओ उसको भी सीखते हैं, देखते हैं कैसे किसी स्ट्रक्चर से, किसी कंपाउंड के स्ट्रक्चर में से हम उसके अलग-अलग एटम्स की हाइब्रिडेशन स्टेट को मैनिपुलेट कर सकते हैं। <clears throat> चलिए देखिए, नेक्स्ट हेडिंग डालें आप इसी के अंदर, हाइब्रिडाइजेशन फ्रॉम स्ट्रक्चर। देखो जैसे मैंने आपको बताया, इन जनरल जो आपके हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स होते हैं वो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म करते हैं। एक कंपाउंड आता है बेंजाइन, वहाँ पर आपके हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स पाई बॉन्ड भी फॉर्म करते हैं, तो उसको भी हम देखेंगे। बट हाल फिलहाल आपको अगर स्ट्रक्चर से हाइब्रिडाइजेशन स्टेट पता करनी है तो आप कुछ भी मत करो, उसके अंदर number of sigma bonds count करो। Calculate number of sigma bonds formed by the corresponding atom, जिसकी आप हाइब्रिडेशन स्टेट निकालना चाह रहे हैं। ऑब्वियसली सेंट्रल एटम की निकालोगे, ठीक। अब नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स एक बार आपको मिल गए उससे आप इसकी हाइब्रिडाइजेशन स्टेट की बात कर सकते हो। किसकी बात कर सकते हो? हाइब्रिडाइजेशन स्टेट की। तो अगर नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स है टू तो हाइब्रिडाइजेशन मिल जाएगा sp, थ्री तो हो जाएगा sp2, फोर तो हो जाएगा sp3, हाँ वही कहानी, पाँच तो sp3d, छः तो sp3d2 और सात है तो क्या होगा sp3d3 होगा। एक चीज, दूसरी चीज, lone pairs and coordinate bond is counted as sigma bond. तो अगर आपको लोन पेयर दिखाई दे रहा है या फिर सिग्मा बॉन्ड है तो उसको भी आप किसकी तरह काउंट करोगे, सॉरी कोऑर्डिनेट बॉन्ड है तो उसको भी आप किसकी तरह काउंट करोगे, एक सिग्मा बॉन्ड की तरह काउंट करोगे। और ये जो मेथड है, ये टेक्निक है, ये आपके ऑर्गेनिक में बहुत काम में आती है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं एक मॉलिक्यूल का, मेरे पास ये एक मॉलिक्यूल है C H three C H double bond C H single bond C H two C H double bond C H two. मुझे इनमें इन सारे कार्बन एटम्स का हाइब्रिडेशन निकालना है। तो हाँ, मुझे पता है आप ऐसे कई लोगों को पहले से आता होगा, लेकिन जिनको नहीं आता है वो देखें। देखिए ये सी एच थ्री जो है, इस सी एच थ्री को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, एक एच इधर, एक एच इधर, एक एच इधर, बस। अब सिग्मा बॉन्ड काउंट करते चले और हाइब्रिडेशन निकालते चले। वन टू थ्री फोर, चार सिग्मा यानी S P three, one two three, इसमें एक सिग्मा और एक पाई है ना, तो तीन ही है, तो ये हाइब्रिडेशन क्या होगा S P two. One two three, ये भी कैसा होगा S P two. One two three four S P three, one two three S P two, और देखो वन और दो हाइड्रोजन के साथ सिग्मा बॉन्ड, तीन एस पी, तो ये भी एस पी टू, सॉरी तीन सिग्मा तो एस पी टू। इस तरह से आप किसी भी गिवन स्ट्रक्चर के अंदर एक मॉलिक्यूल के लिए क्या कर सकते हो, हर कार्बन एटम का हाइब्रिडेशन निकाल सकते हो। जैसे जे का एक फेवरेट कंपाउंड है अलीन। अलीन्स क्या होती हैं, जिनके अंदर लगातार डबल बॉन्ड चलते हैं। जैसे एक अलीन का एग्जांपल मैं आपको दूं सी थ्री एच फोर, इसको आप बाय नेम याद रखें तो यहाँ पर क्या होगा, C double bond C double bond C, एक एच इधर एक एच इधर। चलिए काउंट करें, इस कार्बन के पास देखें एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, एस पी टू, एक सिग्मा, एक सिग्मा, दो सिग्मा, एस पी, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, एस पी टू। तो इस तरह से आप किसी गिवन मॉलिक्यूल के अंदर हाइब्रिडेशन पता कर सकते हैं। कई बार आपको इस तरह के एग्जाम्पल से मिलते हैं, जैसे मैं आपसे बात करूं कि मेरे पास है बी एफ थ्री, ठीक, और मेरे पास है एन एच थ्री, ठीक है। तो बी एफ थ्री एक लुईस एसिड है, जबकि एन एच थ्री एक लुईस बेस है, इसके पास एक लोन पेयर है। तो ये एन एच थ्री इसको अपना इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा। जैसे इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा, इनके बीच में एक कंपाउंड फॉर्म होता है which will be B F F F, एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा एन एच एच एच। ये जो कंपाउंड बना, इस कंपाउंड को हम एडक्ट बोलते हैं।
या फिर हम इन्हें एडिशन प्रोडक्ट के नाम से भी जानते हैं। तो एडक्ट बोल लो या फिर आप इसे एडिशन प्रोडक्ट भी बोल सकते हो। तो कई बार ऐसे पूछ लेता है कि बताओ इनमें से किस एटम का हाइब्रिडेशन स्टेट चेंज हो रहा है और किसका नहीं। तो आप देखें BF3 में बोरोन पहले कौन सी स्टेट में होगा, तो आप ऐसे ही देख लो, बोरोन तीन फ्लोरीन के साथ तीन बॉन्ड बनाएगा क्योंकि बोरोन के वैलेंस शेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, हाइब्रिडेशन क्या आ जाएगा sp2। Ammonia nitrogen hydrogen के साथ तीन सिग्मा बनाएगा और एक लोन पेयर को भी आप सिग्मा में काउंट करोगे, इसका हाइब्रिडेशन क्या होगा sp3। यह है इनकी बॉन्डिंग से पहले। अब बॉन्डिंग के बाद की अगर आप पिक्चर देखें तो देखो एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी सिग्मा में काउंट होगा, तो बोरोन का हाइब्रिडेशन स्टेट क्या हो चुका है sp3। Nitrogen एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा, इसका हाइब्रिडेशन स्टेट भी क्या हो चुका है sp3। तो नाइट्रोजन का स्टेट तो चेंज नहीं हुआ, लेकिन बोरोन का हाइब्रिडेशन स्टेट यहाँ पर sp2 से क्या हो चुका है sp3 के अंदर चेंज हो चुका है। बोलो समझ सकते हैं इस बात को। तो इस तरह से आपको ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के अंदर भी क्या करना आना चाहिए, हाइब्रिडाइजेशन कैलकुलेट करना आना चाहिए। कर लेंगे, चलिए कर लेंगे। तो आज के लेक्चर को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आज बेसिकली मैंने आपको VSEPR और हाइब्रिडेशन को कंबाइन करके अलग-अलग मॉलिक्यूल्स की ज्योमेट्री को प्लॉट करना सिखाया। इनके ऊपर Chemical Bonding में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत सारे एग्जाम्स में इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको पता लगेगा कि चीज़ कितनी इंपॉर्टेंट है और कितनी आसानी से, कितना स्विफ्टली आप इस चीज़ को सीख चुके हो। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हाइब्रिडेशन निकालना मैंने आपको सिखा दिया है, ज्योमेट्री बनाएं, लोन पेयर्स को मिनिमम रिपल्शन पोजिशन पे रखें और फिर लोन पेयर को शेप के अंदर काउंट ना करें। इसके बाद की आगे की चीज़ें हम लोग कवर करेंगे नेक्स्ट क्लास। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास और यहाँ से आगे कंटिन्यू करते हैं।